असलाम अलेकूं मैं आपका अजिस जाफर आज का हमारा लेसन है तेन क्लासिकल ठेके थी पिछली वीडियो में मैंने 11 मातरे, 13 मातरे और 14 मातरे का लेसन दिया था वीडियो में आपको 5 तार के सवारी पाकिसान में इसे इस नाम से बार जाता है और प्रोसी मुल्क में इसे पंचम ताग बोला जाते हैं तो पाहिं ताग की सुवारी का ठीका है और लच्मी ताग 17 मात्रे शेखर भी से बोला जाते हैं और 19 मात्रे इंदर ताग इस वीडियो में मैं आपको इसका लैसन होगा और वीडियो को स्किप ना किजी कि अवर लास तर दुर्वर देखेगा और अगर कुछ मुझसे कहना हो कमेंट बोक्स में मुझे कहिए कोई भी लैसन सीखना हो तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और मेरी वीडियो ज़्या सज़ाद शेयर किए तक मेरी वीडियो आप तक पहुए सके तो आए वीडियो स्टाट करते हैं कि स्टार करते हैं सबसे पहले मैं जो पांच ताल की सवारी का ठेक है कलासिकल पंद्रा मात्रे उसका लेसन दूगा मेरे हाथ को गोर से देखेगा जो मुझे कमेंट बोक्स में बोलते हैं सर हमें समझ ने आ रही लिखें नीचे वह काफी टाइम लग जाते हैं मैं स्लो मैं इसलिए आपको इसका लेसन देता हूं आपको समझ आए आप द्यान इदर उधर करेंगे तो फिर आपको समझ दे आएगी मेरे लेसन में पांच ताल की सवारी का ठेक है मैं पहले बड़े करके दिखाता हूं यह ठेका है एक से लेके पंद्रा मातरे कर और सोलवा इसका सम है दिन अब यह कैसे आप दे निकालना है सबसे पहले धिन ता के दिन यह देखिए दो बार आपने निकालना है धिन ता के दिन यहां स्टे कर दें आपने सबसे पहले था और बाया एक साथ आपने हिट कर दें मैंने पहले बताया स्याही की गोल्बटी में यह लास्ट वाली टू फिंगर और यह यह टोन आपका आए और बाया थोड़ा सा क्या से निम ओके इसके बाद है फिन था कि दिन था के दिन था कठ़ा रिंता और था दिन था के दिन थी दोर रिंगर तरी फिंगर से दिन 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 दि दो बार धिन दिन वाएं को आपने ऐसे करना है ओके इसके आगे है कद धिन दिन के आगे है यह कैसे निकालना है वा और गे वागे थोड़ा सब बाएं को खुला आपने छोड़ना है ओके इसके आगे है यह कैसे निकालना है एक साथ हिट करना है यह कैसे दो बाएं को आपने श्लिप करना है कदाल जी साथ हिट करना है कदाल जी साथ यहा थे थ्या करने जी तिन यहां स्टे ऐगा है कट के साथ स्याही की गौल्ट बटी में फिंगर को हिट करना है इसके आगे हैं यह कैसे ता थे स्याही की गौल्ट बटी में इसके आगे हैं इसके आगे हैं धिन धिन न दोबार पिछली वीडियो में इसके आगे हैं धिन धिन दोबार पिछली वीडियो क्लासिकल ठेके ते दिन दिन और दिन से स्टार को क्टा अपने बाएं को डगा ना है यह कैसे निकालने लें वाए को आगे वीशे एक साधित करने दो बार दो आधिन ना ओके यहां तक यह मुकंबर कंपलीट ठेगा उजबाद ले करके दिखातों यह कंपलीट ठेगा था पांट ताल के सवारी का अब हम आगे की तरफ चंते हैं यानिके स्तारा मात्रे लच्वी ताल और प्रोसी मुल्क में से शेखर भी बोला जाता है शेखर ताल तो यह कैसे निकलेगा स्तारा मात्रे और अठारवा इसका सम है इसकी हादी देखीगा सबसे पहले मैं बड़े करके दिखाता हूँ अच्छा इसकी हाली हाफ एंड आठ एंड हाफ पॉइंट पर है ठीक है यह कैसे निकलेगा सबसे पहले दिन से स्टार करना है आपने एक साथ हिट जैसे पिछले क्लासिकल ठेके से धिन से स्टार होते हैं ओके यह टोन आएगा तो फिर टू फिंगर से थाप से यह फिंगर आपने उठाने ने लास्ट वाली भीक इसरा बने फिंगर स्टार के इसे द्थी जैसे निकले विटिकल न थे आएट को मूव करते हैं इसके आगे है कनार के साथ यह जो कनार की यह और दिन आगे को थोड़ा सा अपने कुलाई छोड़ना है ओके यहाँ आपने स्टे करने है कत के साथ कठा है एक साथ भीट करने है यहाँ स्टे करने है दागे तिन ना धिन धिन ना स्टे करके दागे तिन ना धिन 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 ना धिन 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 ध इसकी दुबारा हाली आगी, यहां से स्टार होगा यह था लच्वी टाल, अब हम चलते हैं, उनिस मात्रे की तरफ इंदर ताल इसे कहा जाता है तो यह भी मैं सबसे पहले प्ले करके दिखाऊँगा और इसकी खाली जो होगी, वो 9.5 होगी, ठीक है पहले जो लच्मी ताल की खाली थी, 8.5 अब 9.5 होगी, इंदर ताल की खाली है यह कैसे मिने हुआ, सेम से मैं, रिफरेंट है, तिन किसी टेके में आगे है, धिन कहां पीछे है, इस ठीक है इंदर ताल का ठीक है ओके हाली सी दुबारा स्टार्ट होगा अब ये कैसे दिकालना है इछले ठेके की तरह कठा एक साथ हीट करणे इसके बाद है ये कैसे दिकालना है सेकंड फिंगर फिंगर कट हाथ को मूव करणे स्याई की गोल पटी में इसके आगे है इसके आगे ये कैसे निकालने है कठा एक साथ इड़ करने है इसके आगे है कट और स्याहिकी गौड वोटी में इसके आगे है ना ना के साथ ही आपने प्ले करने है तिन ना टिटिकिट ये कैसे कालना है सेकंड फर्स्ट एंड कर तिटिकुट के साथ ही दिन दिन ना है दो बार अब मैं प्ले करके जाओं लास्ट वाला जो पॉर्शन था वो ध्यान से देखें अब मैं को स्लिप करने नगड़ना है दो बार आपने निकालना है अगर मेरी वीडियो पुसंद आए तो अपनी राय का इजहार जरूर किजिए मुझे